सब इकोन मश्कार आज का हमारा पाठ है बालगोविन भगत और इसमें कुछ महत्वपुन बिन्धों पर आज हम चर्चा करने वाले हैं साथ ही हम important questions पर भी चर्चा करेंगे तो देखते रहें ये वीडियो को अंत तक बच्पन में जो लेखक है वहें खुद पर गर्व करता था बहुत गर्व करता था क्यों करता था क्योंकि वहें एक ब्रह्मन था ब्रह्मन ही ब्रह्म को जानता है और लेखक भी पक्का ब्रह्मन बनने के लिए ब्रह्म को जानना चाहता था इसलिए वे रोज संध्या करता, गायत्री का जाप करता, धूपवन करता, तिलक लगाता था और सभी ब्रामनत्व के कारेवे करता था पाठ में बाल गोबिन भगत मंजले कद्गे व्यक्ति हैं उनका रंग गोरा है और उनकी उम्र जो है साथ वर्ष है वे दाड़ी यजटा नहीं रखते हैं, लेखक उनका बहुत सम्मान करता है और उनका चिहरा हमेशा सफेद वालों में चमकता रहता है शरीर पर वो उतने ही कपड़े पहनते हैं जितना शरीर को ढगने के लिए जरूरी हो साथ ही कमर में एक लंगोटी भी पानते हैं, टोपी पहनते हैं, काला कंबल भी ओडते हैं और माथे पर एक चंदन का तिलक लगा करके रखते हैं गले में तुलसी की जडों की माला पहना करते थे बाल गोविन भगत कबीर जी को काफी मानते थे और कहते थे कि जो भी कुछ दिया हुआ है वह सब कबीर जी का दिया हुआ है कार्थिक मास में बाल गोविन भगत की प्रभाती शुरू हो जाते थी प्रभाती क्या होती है सुबह सवेरे गाय जाने वाली प्रार्थना और यहें प्रभाती कारतिक मास से शुरू हो करके फाल गुन मास तक चलती रहती थी पे सुभए अंधेरे में उठते गाउं से दो मिल नदी परस्नान करने जाते और बापसी में गाउं के पोखर यानि तलाब के उचे स्थान पर अपनी खंजड़ी बजाते हुए गीत गाया करते थे और उनके जो गीत होते थे अपने आसपास के वातावरन को भुलाने के लिए काफी होते थे जब माग की सर्दी आती थी तो उनके गीत में इतनी उतेजना आ जाती थी कि उन्हें पसीना आने लगता था लेकिन सुनने वालों को शरीर ठंके कारण कपकपा रहा होता था पाठ में ही एक महेदपुन घटना घटित होती है जो उनका पुत्र था वह बिमार था और दिमाग से कमजोर था और उसकी मृत्यू हो जाती है मृत्यू पर भी वह रोना धोना नहीं करते हैं बलकि कहते हैं कि आत्मा का पर्मात्मा से मिलन हुआ है इसलिए मृत्यु पर उत्सव मनाया जाना चाहिए। पुत्र की मृत्यु के पश्चात बालगोविन भगतने जैशे ही शाद की अवधी पूरी होती है अपनी पुत्र वधु को उसके घर भेज दिया। और उनकी जाती में पुनर विवा की अनुमती थी वे अपने घर में विध्वा जो जवान है उसको रखना नहीं चाहते थे और वे चाहते थे कि उसकी अच्छे घर में शादी हो जाए। बाल गुमिन भगत हर वश गंगासनान पर भी जाया करते थे। खाने की आवश्चक्ता है यह कहते थे आई दिवे ग्रिस्ती को भीक्षा मांग कर खाना अच्छा नहीं है इसलिए दोनों कारण सोहेप हैं घर पर खाना खाया करते थे लेकिन पानी जरूर मांग करके पीलिया करते थे और पाठ की बात करें कुछ महत्पून बिंदों पर अगर हम चर्चा करें तो बाल गोविन भगत को आधर निये व्यक्ति मानता है यहां पर लेखक और लेखक ब्राम्मन था जबकि बाल गोविन भगत एक तेली थे और उ कि वास्तों में वह साधू थे ग्रेष्टी में रहते वेवी साधू का जीवन जिया करते थे साधू की पहचान उसका पहनावा नहीं होती अपी तो उसका वहवार होता है और बाल गोविन भगत की बात करें तो वह मौमाया के जाल से दूर रहने वाले व्यक्ति थे उनके अनुसार जो भी देता है वे मालिक देता है और इसलिए वो अपने खेतों की पैदावार कबीर मठ में पहुचा देते थे बाद में परशाद के रूप में जो मिलता था उसी से अपना जीवन निर्वा कर लिया करते थे पुत्र की मृत्यू पर भी पुत्र वधु से सभी क अक्रम करवाये जाते हैं, जैसा कि मैंने अपको पहले भी पता दिया था, समाज में परशलित मानेताओं को नहीं मामते थे, उन्होंने पुत्र वधु को पुनर विवा के लिए उनके घर बेज दिया था, और अपने नीजी इस्वार्थ के लिए कभी भी काम नहीं किया कर ने पर आत्मा का रूप है उसे पहचान लिया था और उनका यही सोचना था कि आत्म का पर्मात्मा से मिलन हो जाता है जब व्यक्ति को म्रित्यू प्राप्त हो जाती है अगर हम बात करें तो यहाँ पर बालगोवीन भगत जो है पार्ट का प्रमुक चरितर है और उनका अप्यक्टितु एक साथू जैसा है और हलाकि वह साथू नहीं है उनके चेहरे पर सफीद वालों के कारण काफी तेज लगता था उनकी वेशुषा के बारे में हम बात कर चुके हैं अगर व्यवसाई की बात करें तो वे एक किसान थे और अपने खेत में धान की फसल उगाया करते थे कबीर के वो भगत थे ग्रेश्टी में रहते वे साधू जीवन को वेतीत करते थे कबीर जी की सभी सीख्षाओं पर अमल किया करते थे मधूर गायक भी है वो यूकि हमने देखा कि वो गाना गाया करते थे तो उनको पसीना आजाता था ठंड में भी और बाल गोबिन भगत का संगीत ऐसा था कि सब को जूमने के लिए मजबूर कर देता था साथी वह संतो सीवरत्ती के व्यक्तिवे थे और मो मया से दूर थे सामाजिक परंपराओं के विरोधी वह थे अगर हम इसके कुछ महत पुन बिंदू की बात करें जिसमें प्रश्ण वत्तर भी आ जाते हैं तो कुछ जो प्रश्ण हैं बहुवी कल्पी प्रश्ण में आपको बता देती हूं बाल गोबिन भगत किस विधा का पाठ है यह भी एक महत पुन प्रश्ण है तो यह रेखा चित्र के रूप में लिखा गया है बाल गोबिन भगत कैसे कद के आदमी थे तो वह मंझूले कद के आदमी थे बाल गोबिन भगत कितने वर्श के उपर के रहे हूंगे तो वह साट वर्श के उपर के रहे हूंगे बाल गोबिन भगत के मस्तिस्क पर कैसा चंदन लगा रहता था बाल गोविन भगत कबीर को क्या मानते थे तो वह कबीर को साहब माना करते थे इसके इलावा भी मैंने आपको जो इसके सारे महत्पुन प्रशन है जो हमारे बहुत विकल्पिय प्रशन आते हैं अग्जाम में उनके वीडियोज बनाए हैं तो आप ले लिश्ट में जाकर के सर्च कर सकते हो इसके साथी मैं आपको एक प्रशन और बता देती हूँ कि मृत बेटे को भगत ने चटाई पर कहां लिटाया तो उन्हें आंगन में लिटाया गया था बाल गोबिन भगत की मृत्यू किस कारण से हुई थी दिल का दोरा पढ़ने से उनकी मृत्यू हुई थी और बाल गोबिन भगत गंगाशनान करने किस साधन से जाया करते थे तो पैदल वह जाया करते थे